बाई गोड से क्या बगिच्चा है बहुत ही अच्छी तरह से मेंटेन किया हुआ है काफी बड़ा बगिच्चा है इनका आज लग रहा है दोस्तों पूरी तरह से गर्मिया आगी है गुड मॉर्णी गाइज गुड मॉर्निंग नहीं गुड आफ्टरनून कैसे आप लोग मैं विक्याचारी आपका दोस्त और आप देख रहे हैं विक्याचारी व्लोग से दोस्तों आज मैं आया हूं दम्सु गाओ में यहां पर एक पार्टी है चोड़ी सी पार्टी है मैं और गॉरव आया है दो जने रसोई हमारी एकदम से ओक्के है व्लोक बनाने के बाद थोड़ा थोड़ा नहीं काफी ठखने के बाद थोड़ा रेस्ट करने के बाद मैं आया हूं थोड़ा घूमने इधर-उदर ॉदर यहां इलाका है यह पूरा सेव का फुरी सेव की सेहर सेर मतलब बहुत बड़ा एरिया है तो यहां पर सिर्फ सेव की पैदाबार है बहुत जादा सेव है और बड़े बड़े पेड़ है आप देख सकते हैं जब जब इनमें पत्ते लगते होंगे इन पेडों में तब तो बिल्कुल जंगल ही बन जाता हो गया अब है काफी पास- शेह को पार्टी यानि कि बड़े पार्टिया बर्थ क्या बोलते हैं कूण आया यानि की बच्चा वहा है तो उसकी पार्टी बे खैरा बैसा है और जो निकार बहुत ही बड़िया इलाका है यहां उपर की तरफ एक जंगल है और नीचे पूरे शेव के बागी च्छे में यह बागी चे हैं मारे पास यह दिखा सकता हूँ मैं आज गाओं फिर कभी दिखाऊंगा कभी गाओं में कोई फंक्चन होगा तो गाओं दिखाऊंगा काफी अच्छा बड़ी गाओं यहां रसोई के साथ ही है जमेरी का पेड़ जमेरी का नहीं के बोल सकते हैं एक-दो-ती सचा उसके पेड़ा लेकिन यह जमीरीडी है गाओं ने मुझे बताया था और यहां पर बैटा है गाओं जी अकिले बैटे हैं क्या देख रहे हैं आप दिखाऊंगा यह दोस्तों हमारी रसोई चोटी सी रसोई और यह है घर जहां पर पार्टी है यह बागेच्चे के बि चोबीच है गारो काफी जादा परिशान है आज गर्मी से इस नीचे वाले खेत में खिलाएंगे हम लोग खाना इन लोगों को उठाया जाएगा यहां से फिर चटाए बगएर बिचाएंगे और खाना खिलाएंगे यह रही हमारी रसोई हमारी आज के आइट में पनीर मदरा राजमा दाल चने और काफी जादा लोग आने शुरू हो गए हैं लगभग चार बजे के बाद हमने खाना खिलाना शुरू कर दिया है शुरू में दूर के जो महमान होते हैं वही खाते हैं और जो गाओं वाले हो तो काफी लेट आते हैं खाना खिलाने का करम यूंहीं चलता रहा और लगभग आठ वजी तक हमने खाना खिलाया रात के और मैं लगभग साड़े आठ पॉने नौव बजी घर पाहुंच गया आज की व्लॉग में बस इतना ही दोस्तों मिलेंगे आपसे कल इसी समय एक नए व्लॉग में तब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा गुट बाई